नमस्कार दोस्तों तो दो बड़ी खबरें आई हैं। TATA MOTORS ने प्लान किया है रैंप अप करने का इलेक्ट्रिक व्हीकल के प्रोडक्शन का। डिमांड कह रहे हैं वो होल टाइम हाई पे हैं तो उनके प्रोडक्शन उन्हें हाई करनी ही पड़ेगी। सीईओ ने इसके रिगार्डिंग भी बयान दिया और कमर्शियल ईवी में एंट्री मारने को तैयार है। कमर्शियल ईवी के रिगार्डिंग आज TATA एस का इलेक्ट्रिक एलसीवी को स्पाइड किया गया ड्यूरिंग एड शूट तो इलेक्ट्रिक में TATA एस आ सकती है बहुत जल्दी तो कमर्शियल में, छोटे कमर्शियल में एंट्री मारने को तैयार है TATA. तो जहां पैसेंजर व्हीकल में तो रूल कर ही रहा है, अब अगर कमर्शियल में भी एंट्री मारती तो इसके रिगार्डिंग सीईओ ने भी आज बात की है। उन्होंने कहा कि बैकलॉग कस्टमर का बहुत ज़्यादा है, बैकलॉग बन गया है जिसको सप्लाई उतनी हो नहीं पा रही है, तो हम क्या करने वाले हैं पैसेंजर व्हीकल के रिगार्डिंग डेफिनेटली हम मेजर एक्शंस लेने वाले हैं, बुकिंग नंबर्स बहुत ज़्यादा है। तो इसके रिगार्डिंग शैलेश चंद्रा जी जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं पैसेंजर व्हीकल के, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के, उन्होंने बयान दिया है। तो उन्होंने कहा है कि higher than thirty percent level because of two zero three zero. तो वो कह रहे हैं कि धीरे धीरे ग्रोथ बढ़ती जा रही है, कई फैक्टर हैं, सप्लाई रैंप अप करनी है उन्हें, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो वो डेफिनेटली आने वाले टाइम में प्रोडक्शन बढ़ाने वाले हैं थर्टी परसेंट से ज़्यादा, ताकि वो रीच कर पाए डिमांड को, और वो डिमांड कंटिन्यूसली वो कह रहे हैं कि बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। तो ये एक अच्छी खबर है किसी भी कंपनी के लिए, अगर उसका बैकलॉग बढ़ रहा है और वो सप्लाई बहुत ज़्यादा डिमांड है तो वो अच्छी बात है। चार सौ तिरपन प्राइस है, लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव रखिए, शॉर्ट टर्म का कभी नहीं, कोई रिकमेंडेशन नहीं है फिर कहूँगा, बट खबरें शानदार हैं लॉन्ग टर्म के रिगार्डिंग। तो नज़र बनाए रखिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा दोस्तों।